नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Ritoflame Plus Tablet को कैसे लेना चाहिए और Ritoflame Plus Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे की Ritoflame Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Rytoflam Plus Tablet का उप्योग शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए Rytoflam Plus Tablet का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है, तो Rytoflam Plus Tablet दर्ध के साथ सूजन को भी कम करती है और कोई चोट लगने पर घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट का उपयोग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोरों में दर्ध होने पर, कमर में दर्ध होने पर, कान में दर्ध होने पर और गले में दर्ध होने पर आधी कंदीशन्स में रुटोफ्लैम प्लस ट टैबलेट का उप्योग किया जाता है कोई सर्जरी होने के बाद या कोई एक्सिडेंट होने के बाद घाव को जल्दी ठीक करने के लिए और सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर रुटो फ्लैम प्लस टैबलेट को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रुटो फ्लैम प्लस टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पस पर खुजली होना त्वचा पर रैशेस होना भूग कम होना दस्त होना और लिवर इंजाइम बढ़ सकते हैं ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में रुटो फ्लैम प्लस टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरील में खून की कमी हो सक होता है यदि आपको रुटो फ्लैम प्लस टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत मुह गले होठो या त्वचा पर सूजन त्वचा पर खुजली त्वचा पर रैशेस या रुटो फ्लैम प्लस टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है तो आपक प्लस करेंगे की रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। प्लस करेंगे की रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। लगातार दो सब्ता से अधिक रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना दो सब्ता से अधिक रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रुटोफ्लैम प्लस टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है